कैसे हैं आप सब लोग मैंने में इस अरविन दरोडा और आप मुझे देख रहे हैं मेरे जी केमिस्ट्री चैनल पर आप लोगों का इमस का प्रिपरेशन बहुत ही अच्छा चल रहा होगा और हमारा चल आपको काफी जाधा मदद भी कर रहा होगा आपकी प्रिपरेशन को और भी अच्छा बनाने के लिए यहाँ पर जी के और करन्ट फेर के 10 ultimate questions लाया हो जो कि काफी जाधा important है आपको बस पड़ा फट से देख लेने हैं वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा आपसे कि अब मेरे सारे वीडियो लेक्चर्ज इंडिया जाजिस लर्निंग एप अनकैडमी आप पर भी अवलेबल है जिसको आप गूगल प्लेस्टों से डाउनलोड कर सकते हैं अनकैडमी में मेरी प्रोफाइल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बोक्स में दे दिया है जिसको क्लिक करके आप मेरी प्रोफाइल को सीधे सर्च कर सकते हैं आप यूज़ कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है आप इस चीज़ को अपने जूनियस को भी पास ओन कर सकते हैं गाईज करन्ट अफेर के वीडियोस भी मिल जाएंगे मोडिवेशन वीडियोस और यूसफुल एक्जाम टिप्स के वीडियोस भी मिल जाएंगे अभी तक 350 प्लस वीडियोस हम लोग चैनल पे अपलोड कर चुके हैं गाईज बत अदैर प्लस वन माग देनाए अगर आप गलत होते तो माईनस फंबाई थी माप अपने आप देने इमानदारी से सो चलिए फर्स को देखते हैं देखिया आपको आता है कि नहीं which India city has recently got its first floating market interesting question है और यह आ सकता है so finally first question का answer बनेगा Kolkata अगर आप Kolkata सोच पा रहे थे तो आपके plus one mark हो गए guys second question की दरव move करते है who is appointed as the new chairman of ISRO यह बहुत important question है और मेरे ख्याल से इसको मैं 5 star दे सकता हूँ इसके आने के chances बहुत है so ISRO K यहाँ पर नए chairman का नाम बताना है आपको so second question का answer बनेगा that is Shivan K अगर आप B सोच पा रहे हैं तो आपके plus one mark फिर से हो गए guys यहाँ से इसको दो बार देख लेना है वीडियो को आपको सारी questions ज्याद हो जाएंगे Shivan K इसका answer होगा third question की तरह move करते है whose birthday is celebrated as national youth day on 12th January interesting question तो फड़ा फट से बताइए यह तो आना चाहिए आपको guys so finally इसका answer बनेगा Swami Vivekananda अगर आप यह सोच पा रहे थे तो आपके plus one mark हो गए guys fourth question की तरह चलते हैं fourth question पढ़िये बहुत अच्छा सवाल है what is the name of the technology giant which has topped fortune magazine's list of the words most admired companies for 2018 बहुत अच्छा सवाल है and the answer of this question is apple अगर आप Apple सोच पा रहे हैं या फिर लिख पा रहे हैं तो आपके plus one mark हो गए guys fifth question की तरह हो करते है पाच्वा सवाल देखिये who will be the new chief election commissioner of India या ये question भी आ सकता है इसको star लगा रहा हूं है so finally इसका answer बनेगा ओम प्रकाश रावत अगर आप ओम प्रकाश रावत सोच पा रहे हैं तो आपके plus one mark हो गए guys sixth question की तरह हो करते हैं छटा सवाल देखिये the union government deciding to declare 2018 as ये सवाल बहुत अच्छा है अब इसको मैं 5 star दे रहा हूं जिसको भी मैं 5 star दे रहा हूं वो बहुत अच्छे सवालों में शामिल है the union government deciding the declare declare 2018 as आपको बताना है 2018 का साल कैसे declare कर दिया गया है जरा सोचिए finally इसका answer बनेगा national year of millets बहुत ही जादा important है national year of millets देखिए millets ऐसे cereals हैं जो की warm places में उगाये जाते हैं जहाँ पर soil इतना अच्छा नहीं होता है या आप ध्यान रखिए तो इसका answer होगा A अगर आप A सोच पा रहे हैं तो आपके plus one mark हो गए guys next question की तरह move करते है 7th question देखिए क्या है 7th question name the city which is celebrating the kumbh of literature festival interesting question तो बताई इसका answer क्या होगा finally इसका answer बनेगा जाइपूर अगर आप जाइपूर सोच पा रहे हैं तो आपके plus one mark फिर से हो गए guys 8th question की तरह move करते है what is the headquarters of Sark बहुत अच्छा सवाल है ये Sark का headquarters बताना है आपको कहा पर है और answer बनेगा 8th question का काट मांडू अगर आप काट मांडू सोच पा रहे हैं तो आपके plus one mark हो गए guys 9th question की तरह move करते है what is the rank of India rank of India as largest steel producer आपको बताना है largest steel production में इंडिया का rank कितना है and the answer of 9th question is 3rd अगर आप ये सोच पा रहे थे तो आपके plus one mark हो गए सारे के सारे याँ पर current affair के questions है और आने के chances बहुत ज़्यादा है last question जो की मेरा favorite question है और मैं इसको star लगा देता हूँ ये अभी 5 star दे रहा हूँ फिर से याँ पर 3 questions हो लिए मैं 5 star में डाल चुका हूँ देखे 10 सवाल क्या है the government of India has launched the FIEO global linker for MSME exporters to that is digitize their businesses what does FIEO stands for आपको बताना है FIEO का full form क्या है बहुत अच्छा सवाल है finally इसका answer क्या बनेगा ज़रा चेक कीजिए और इसका answer बनेगा D अगर आप D सोच पा रहे हैं सारे options में तो आप बिलकुल सही है that is Federation of Indian सिर्फ यही फरक है Indian Export Organizations देखे ऊपर जो है सिर्फ यही इसी वर्ड में फरक है सिर्फ इसी वर्ड में actually में वो है Indian so finally यह मेरी तरफ से 10 ultimate questions हो गए I hope guys आप लोगों को channel से बहुत ज़्यादा help मिल रहा होगा क्योंकि यहाँ पर हम लोग MCQs के videos current affair के videos general knowledge के videos assertion और reason के videos भी upload कर रहे है so guys यह बहुत helpful है please आप इसको share ज़रूर कीज़े अगर आपको अच्छा लगा तो 4 छोटे छोटे से काम करके जाए first of all तो channel को subscribe कर लीजे bell icon के button को ज़रूर दबाईए ताकि notification आपको समय से मिल सके share कीज़े videos को जितना ज़्यादा share करेंगे उतना ही ज़्यादा हमारा moral भी boost होगा और हम अच्छी अच्छी videos आपके लिए लेके आते रहेंगे like करें videos को जितना ज़्यादा like करेंगे उतना हमें बहुत अच्छा लगेगा साथी साथ comment section में अपने marks लिखिए ताकि हम आप लोगों को कुछ ने कुछ valuable suggestion जरूर दे सके गाईज अगली video मिलते हैं thank you so much subscribe करना मत भूलेगा thank you so much thanks a lot